Dear Student, आज की क्लास में जैसा कि हम लोग यूपी स्पेशल का हम क्लास स्टार्ट किए हैं और उसी यूपी स्पेशल के क्लास में इसके पहले जो है वो हम लोग उत्तर प्रदेश का आधुनिक इतिहास के बारे में पढ़ चुके हैं और उसी उत्तर प्रदेश के आधुनिक इतिहास में हमने आप लोगों को उत्तर प्रदेश की जो क्रांतिकारी गतिविधियां थीं उसको हमने पुटअप किया हुआ है। उसके बाद से उत्तर प्रदेश में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन वगैरह के बारे में पुटअप किया हुआ है। तो एक तरीके से अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का आधुनिक इतिहास आपका पूरा टोटल टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। अब आज यूपी स्पेशल की क्लास में हम आप लोगों के सामने उत्तर प्रदेश का मध्यकालीन इतिहास के बारे में बताएंगे और इसी उत्तर प्रदेश के मध्यकालीन इतिहास में, मतलब मध्यकालीन medieval history में जो आपका उत्तर प्रदेश का विशेष महत्व है, वो आपका विशेष महत्व में आपके दो तीन डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जो कि medieval history में यही दो तीन डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो आपका केंद्र बिंदु के रूप में कार्य कर रहे थे, जिसमें कि आपका आगरा के बारे में विशेष तौर पे पढ़ना होगा। उसके साथ साथ आगरा के साथ साथ आपका अवध, अवध के साथ साथ आपका जौनपुर का भी उत्तर प्रदेश में मध्यकालीन इतिहास में जौनपुर का भी अपना विशेष स्थान है। तो इसी चीज़ को लेकर के आज उत्तर प्रदेश का मध्यकालीन इतिहास पढ़ेंगे। तो आप लोग हेडिंग बना सकते हैं कि मध्यकालीन इतिहास में उत्तर प्रदेश, मध्यकालीन इतिहास, और इसी मध्यकालीन इतिहास में किसका मध्यकालीन इतिहास, तो आपका यूपी स्पेशल मध्यकालीन इतिहास में उत्तर प्रदेश। अब इसमें सबसे पहले हम लोग किस डिस्ट्रिक्ट को लेते हैं, तो सबसे पहले हम लोग लिया जाएगा जौनपुर। और कोशिश करिएगा कि आप लोग थोड़ा सा इसका पेन कॉपी ले करके बैठिएगा, क्योंकि जब तक आप इसको नोट नहीं करेंगे तब तक संभावना ये बनती है कि आपका ये तैयार जल्दी नहीं हो पाएगा। और जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे सारी चीज़ों को जब तक आप टू द पॉइंट नोट करते हुए नहीं चलेंगे तब तक ये आपकी एक तैयारी नहीं हो पाएगी। तो कोशिश ये करिए कि कॉपी पेन लेने के बाद इसको सारी चीज़ों को नोट्स बना लीजिए। और मैं गारंटी देता हूँ कि जो भी कंटेंट मैं आप लोगों को यूपी स्पेशल से संबंधित दे रहा हूँ उसमें से आपका ये मान करके चलिए कि नियर अबाउट सत्तर परसेंट क्वेश्चन इस कंटेंट से आपका ज़रूर फुलफिल हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग मध्यकालीन इतिहास में जौनपुर को लेते हैं। अब इस जौनपुर की स्थापना, पहला क्वेश्चन ये बन जाता है कि जौनपुर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो जौनपुर की स्थापना जो है वो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा की गई। पहला क्वेश्चन आपका ये बन गया, फिरोज शाह तुगलक। और ये मध्यकालीन इतिहास में जो फिरोज शाह तुगलक था, इसी फिरोज शाह तुगलक के द्वारा तीन सौ बड़े नगरों की स्थापना की गई, जिसमें आपका हिसार था, जौनपुर था, फतेहाबाद था, फिरोजाबाद था। तो इस तरीके से इसी फिरोज शाह तुगलक के द्वारा जौनपुर की क्या की गई, स्थापना की गई। और ये फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर की स्थापना किस वर्ष किया था? तो ये 1538 ईस्वी में जौनपुर की इसके द्वारा स्थापना की गई थी। 38 नहीं बल्कि अट्ठावन, पंद्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में इसके द्वारा जौनपुर की स्थापना की गई थी। अब ये जौनपुर की स्थापना इसने क्यों, किसके स्मृति में किया था? तो जौनपुर की स्थापना इसने जौना खां के स्मृति में प्रदान किया। अब चूंकि ये जितना पॉइंट हम बोले ये सारा पॉइंट बोर्ड पे लिखना एक तरीके से नामुमकिन है, चूंकि हमारे पास डिजिटल बोर्ड अभी नहीं है। जिस, जिस तरीके से बाकी डिजिटल बोर्ड पे लोग पढ़ाते हैं और सारी चीज़ें टाइपिंग हो जाती है और उसी चीज़ को लोग ले करके बोलना, देख करके बोलना शुरू कर देते हैं। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि आप लोग कॉपी पेन ले लीजिएगा और उसी कॉपी पेन पे ये जितने भी कंटेंट मैं आप लोगों को बताता जा रहा हूँ वो सारा कंटेंट आप लोग क्या करिए, नोट करते चलेंगे, तब जा कर के ये नोट्स आपका कंप्लीट माना जाएगा। कुछ कुछ चीज़ें जो इम्पोर्टेंट वन एक शब्द में जिसकी व्याख्या की जा सकती है उसको हम लिख देते हैं और लिखने के बाद उसकी व्याख्या कर देते हैं। तो इस तरीके से जौनपुर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक के द्वारा तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी में की गई थी। सॉरी, पंद्रह नहीं बल्कि तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी, तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी, क्योंकि पंद्रह सौ अट्ठावन तो आपका बहुत आगे चला जाएगा, क्योंकि पंद्रह सौ छब्बीस के बाद तो एक तरीके से दिल्ली सल्तनत क्या हो गया, समाप्त हो गया। और जब ते-, पंद्रह सौ छब्बीस में दिल्ली सल्तनत समाप्त हो गया तो यहाँ गलती से हमने पंद्रह सौ अट्ठावन लिख दिया था, तो ये तो आपका एक तरीके से मुगलों का शासन आ जाता है पंद्रह सौ छब्बीस के बाद। तो यहाँ पर इसकी स्थापना तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी में जौनपुर की फिरोज शाह तुगलक के द्वारा किया गया। और ये जौनपुर जो है, ये जौनपुर स्थापत्य कला, स्थापत्य कला, उसके साथ साथ शिक्षा, स्थापत्य कला, शिक्षा और उसके बाद से साहित्य में अपना विशेष योगदान रखता था। साहित्य में अपना विशेष योगदान रखता था। और यही जौनपुर जो था ये शिक्षा का भी एक विशेष अपना स्थान रखता था, स्थापत्य कला में भी विशेष योगदान रखता था और साहित्य में भी अपना विशेष योगदान रखता था। यही कारण था कि आपका मुगल काल में एक शासक हुआ था शेरशाह सूरी, और ये शेरशाह सूरी बंगाल छोड़ करके, बिहार छोड़ करके ये आकर के जा करके जौनपुर में अपनी शिक्षा दीक्षा ग्रहण किया था। और यहाँ पर जौनपुर में एक तरीके से किसका शासन हुआ करता था, तो सरकी सुल्तानों का शासन हुआ करता था। जौनपुर में शासन किसका था, तो सरकी सुल्तानों का। ये भी पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा कि जौनपुर में किस वंश का शासन रहा है। तो इसी सरकी सुल्तानों के योगदान से जौनपुर के स्थापत्य कला, शिक्षा और साहित्य में काफ़ी ज़्यादा विकास हुआ था। इसी कारण से आपका जौनपुर को किस उपनाम से संबोधित किया जाता है, तो जौनपुर को आपका सिराज हिंद के नाम से संबोधित किया जाता है।
सिराज ए हिंद के नाम से इसे संबोधित किया जाता है। ये भी क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में पूछ चुका है कि सिराज ए हिंद किसे कहा जाता है, तो जौनपुर को। उसके बाद चौदह सौ बानवे ईस्वी में, अब यहाँ पर अगर स्थापत्य कला देखते हैं तो स्थापत्य कला के अंतर्गत आपका इसी जौनपुर में कई मस्जिदों का निर्माण कराया गया और उस कई मस्जिदों में आपका मुख्य मस्जिद आपका अटाला मस्जिद, अटाला मस्जिद। उसके साथ साथ दूसरी मस्जिद आपकी कौन सी है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है, तो जौनपुर में स्थित है आपका झंझरी मस्जिद, झंझरी मस्जिद। तो इस तरीके से आपका इसी सरकी सुल्तानों के द्वारा स्थापत्य कला का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण अटाला मस्जिद और झंझरी मस्जिद को लिया जा सकता है। उसके बाद से जब ये स्थापत्य कला का ये उदाहरण हो गया, तब जा कर के आपका सिकंदर लोदी ने जौनपुर को दिल्ली सल्तनत में क्या कर लिया था, मिला लिया था। ये सरकी सुल्तानों का शासन हुआ करता था और सिकंदर लोदी, लोदी वंश का जो शासक है सिकंदर लोदी, और इसी सिकंदर लोदी ने इस जौनपुर को जीत करके किसमें मिला लिया, तो दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था, दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। और इस दिल्ली सल्तनत का जो काल चलता है वो 1206 ईस्वी से लेकर के 1526 ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ा जाता है। तो सिकंदर लोदी ने दिल्ली सल्तनत में इसे क्या कर लिया, जौनपुर को मिला लिया। उसके बाद अब अगला पॉइंट आ जाता है कि दिल्ली सल्तनत में सिकंदर लोदी ने इसको मिला लिया, तो इस तरीके से आपके जौनपुर के महत्व से, से संबंधित जो भी क्वेश्चन आपके आते हैं वो जौनपुर से रिलेटेड ये सारी कंटेंट आपको मिल गए। अब हम लोग आते हैं आगरा के बारे में पढ़ने। आगरा, और ये जो आगरा है, ये आगरा एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा उत्तर प्रदेश का इम्पोर्टेंट, मध्यकालीन इतिहास में आगरा जो है ये काफ़ी ज़्यादा अपना इम्पोर्टेंस ही रखता है। और इस आगरा की स्थापना, आगरा की स्थापना किसने किया, तो आगरा की स्थापना करने वाला जो व्यक्ति था ये लोदी वंश का शासक था सिकंदर लोदी। और इसी सिकंदर लोदी के द्वारा 1504 ईस्वी में, ये ध्यान रखिएगा, ये भी क्वेश्चन आपके परीक्षाओं में पूछा है कि आगरा नगर की स्थापना किस सन में की गई, तो आगरा नगर की जो स्थापना है वो 1504 में किसके द्वारा की गई, तो सिकंदर लोदी के द्वारा की गई थी। अब जब सिकंदर लोदी ने इस आगरा नगर की स्थापना कर दिया, तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश कौन था, तो दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश लोदी वंश था। और लोदी वंश के बाद से फिर क्या हो गया, मुगल वंश आ गया। और जब मुगल वंश आया तो यही मुगलों का एक तरीके से आगरा जो है वो केंद्र बिंदु बन गया। अब आगरा केंद्र बिंदु मुगलों का बना तो मुगल शासक, अब यहाँ से किसका स्टार्टिंग हो जाता है, मुगल शासकों की स्टार्टिंग हो जाती है।
और इसी मुगल शासक में आपका जो पहला मुगल वंश का संस्थापक शासक था वो था आपका बाबर। और इसी बाबर के द्वारा आगरा को अपनी राजधानी बनाई गई। और जब आगरा को अपने इसने राजधानी बनाया तो धीरे धीरे बाबर के बाद से हुमायूं आया, हुमायूं के बाद से आपका अकबर आया और अकबर के शासन काल तक ये आगरा जो है राजधानी बनी रही। अब यहाँ पर मुगल शासक बाबर के द्वारा इसको क्या किया गया, राजधानी घोषित, राजधानी घोषित। उसके बाद से हुमायूं की भी ये राजधानी रही। फिर उसके बाद से आपका अगला शासक जो आया अकबर, अकबर। और ये अकबर जो था इसे आगरे में इसने क्या किया, आगरे के किले का निर्माण कराया, आगरे के किले का निर्माण। और इसने जब आगरे के किले का निर्माण कराया तो इस आगरे का जो प्रधान कारीगर था उसका नाम क्या था, तो आगरे के किले का जो प्रधान कारीगर था या वास्तुकार था उसका नाम था आपका कासिम खां। कारीगर कौन था? कासिम खां। और इसी कासिम खां के द्वारा आगरे का आर्किटेक्ट या डिज़ाइन तैयार किया गया था। तो अकबर, मुगल बादशाह अकबर ने आगरे के किले का निर्माण कराया और इस आगरे के किले का प्रधान कारीगर कौन था? कासिम खां था। इसके साथ साथ अकबर ने इलाहाबाद की पुनर्स्थापना किया। इलाहाबाद की क्या किया? पुनर्स्थापना। और इसी इलाहाबाद की जब पुनर्स्थापना किया तो इसी इलाहाबाद में इसने इलाहाबाद किले का क्या किया? निर्माण किया। और इलाहाबाद किले का जब निर्माण किया तो हालांकि इसका पुराना नाम, इलाहाबाद का पहला नाम जो था वो आपका प्रयाग हुआ करता था। और जब अकबर ने इस प्रयाग की पुनर्स्थापना किया तो इसका अल्लाहाबाद नाम रखा और इसी अल्लाहाबाद में इसने किले का निर्माण कराया। तो ये आगरा की इम्पोर्टेंसी आपका अकबर के शासनकाल का क्लियर हो गया। उसके बाद इसी अकबर ने आपका 1572 ईस्वी में इसने फतेहपुर सीकरी का निर्माण कराया। तो अगला पॉइंट हो जाता है 1572 ईस्वी। और 1572 ईस्वी में अकबर ने किसका निर्माण कराया? तो फतेहपुर सीकरी का निर्माण कराया, फतेहपुर सीकरी का निर्माण। और जब फतेहपुर, आगरा से कुछ दूरी पे ये फतेहपुर सीकरी स्थित है, और जब इसने 1572 ईस्वी में फतेहपुर सीकरी का निर्माण कराया तो इस फतेहपुर सीकरी को अकबर ने राजधानी घोषित किया। और ये राजधानी आपका कब से कब तक चली थी? तो फतेहपुर सीकरी जो है 1573 से लेकर के आपका 88 तक, 1573 से लेकर के 1588 तक मुगलों की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? तो फतेहपुर सीकरी स्थापित की गई थी। तो इस तरीके से ये आपका कुछ पॉइंट्स है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फुल पूर्ण रूप से जब तक आप कॉपी पेन ले करके इसको नोट नहीं करेंगे तब तक ये आप लोगों के पल्ले नहीं पड़ेगा। या तो दूसरा ये हो सकता है कि आप एक ही लेक्चर को कई बार जब तक नहीं पढ़े रहेंगे तब तक वो सारी चीज़ें दिमाग में एक बार के पढ़ने से नहीं आएंगी। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके साथ साथ अगर आप लोग कंटेंट को नोट नहीं कर रहे हैं तो इस चीज़ को कई बार आप पढ़िए तो देखिए श्योर एंड सर्टेन आपके दिमाग में सारी चीज़ें फुलफिल हो जाएंगी। तो अब हम लोग यहाँ तक पहुँच चुके हैं। अब इसके बाद अकबर चूँकि भारत में सबसे ज़्यादा शासन करने वाला शासक था, इस वजह से अकबर की महत्ता और क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो अकबर के संबंध में और भी जो पॉइंट निकलते हैं उसकी चर्चा हम करते हैं। तो हम लोग कहाँ तक पहुँच गए थे? तो अकबर के द्वारा इलाहाबाद किले का निर्माण, उसके साथ साथ इलाहाबाद किले के निर्माण के बाद से आपका फतेहपुर सीकरी की स्थापना किया था। और इसी फतेहपुर सीकरी में कला एवं संस्कृति का काफ़ी ज़्यादा विकास हुआ था और इसको काफ़ी ज़्यादा अकबर ने डेवलप किया था। और यहीं पे पंचमहल, बीरबल महल, जोधाबाई का महल, फत, उसके साथ साथ आपका बुलंद दरवाज़ा, इन सारी चीज़ों का निर्माण कराया। और यही बुलंद दरवाज़ा जो है वो विश्व का क्या माना जाता है, सबसे ऊंचा दरवाज़ा के रूप में जाना जाता है। तो फतेहपुर सीकरी में इस तरीके से इसने भिन्न भिन्न इमारतों का या कला एवं संस्कृति का निर्माण कराया। अब आते हैं अकबर का नवरत्न, अकबर के का नवरत्न। और ये जो अकबर था, इसी अकबर के द्वारा नवरत्नों का क्या किया गया, निर्माण किया गया। और इसी नवरत्नों में नौ लोग शामिल थे। इसके साथ साथ प्राचीन इतिहास के कुछ ऐसे, प्राचीन इतिहास का एकमात्र शासक था चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, और इस चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के द्वारा भी नवरत्नों का निर्माण किया गया था। जबकि मध्यकालीन इतिहास में नवरत्न का निर्माण किसके द्वारा किया गया, तो अकबर के द्वारा किया गया। और इसी नवरत्नों में कुछ ऐसे नवरत्न थे जो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड थे। और इन नवरत्नों में दो का नाम आता है, एक है आपका टोडरमल, टोडरमल, और दूसरा जो नवरत्न है, इस दूसरे नवरत्न में आपका बीरबल शामिल है, बीरबल।
अब ये जो टोडरमल है, इस टोडरमल का जन्म कहाँ हुआ था? तो टोडरमल का जन्म जो है वो सीतापुर में हुआ था, उत्तर प्रदेश के सीतापुर में इसका जन्म टोडरमल का हुआ था। और जबकि बीरबल का जो जन्म है वो आपका कालपी में हुआ था, बीरबल का जन्म कालपी में हुआ था। और इसी बीरबल का मूल नाम क्या हुआ करता था? तो बीरबल का जो मूल नाम है वो महेश दास के नाम से जाना जाता था, महेश दास। और ये जो टोडरमल था, ये टोडरमल ने अकबर के दरबार में भू राजस्व व्यवस्था को लागू किया था और भू राजस्व व्यवस्था को टोडरमल ने लागू किया था। इसके साथ साथ ये जो टोडरमल था ये वित्त मंत्री के पद पर आसीन था, वित्त मंत्री के पद पर आसीन था। तो इस तरीके से अकबर के नवरत्नों में पहला आपका टोडरमल हो गया और दूसरा आपका बीरबल हो गया। उसके साथ साथ अब हम लोग आते हैं जहांगीर के संबंध में, और इस जहांगीर का उत्तर प्रदेश में क्या योगदान रहा है। तो इस जहांगीर के द्वारा आगरा के यमुना नदी के तट पर, आगरा, आगरा के यमुना नदी के तट पर, यमुना नदी के तट पर इसने क्या किया था? तो न्याय की जंजीर लगवाया था, न्याय की जंजीर। और इसने न्याय की जो जंजीर लगवाया था, इस न्याय की जंजीर में लगभग साठ घंटियाँ लगी हुई थी और कोई भी व्यक्ति जा कर के इस जंजीर को या घंटियों को बजाता था और जब घंटियों की आवाज़ जहांगीर के कानों में सुनाई देती थी तो तत्काल उसको राजा के समक्ष उपस्थित किया जाता था और जब राजा के समक्ष उपस्थित किया जाता था तो राजा उसे उचित न्याय प्रदान करता था। तो इस तरीके से न्याय की जंजीर यमुना नदी के तट पर किसके द्वारा लगवाया गया? तो जहांगीर के द्वारा लगवाया गया। अब जहांगीर के बाद अगले जो शासक का योगदान है वो है आपका शाहजहां। और ये जो शाहजहां था, ये शाहजहां का भी कुछ एक तरीके से आगरा में महत्वपूर्ण कार्य किया गया। और शाहजहां ने आगरा में, शाहजहां ने क्या किया, आगरा में मोती मस्जिद का निर्माण कराया था। आगरा में किसका निर्माण कराया? मोती मस्जिद का निर्माण कराया। इसके साथ साथ शाहजहां ने ताजमहल का, आगरे में ताजमहल का क्या किया था, निर्माण कराया था। और ये जो ताजमहल का निर्माण कराया था, इस ताजमहल का निर्माण जो है शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज़ के स्मृति में कराया था। और ये जो मुमताज़ की स्मृति, मुमताज़ की जो मृत्यु हुई थी, ये 1631 ईस्वी में बुरहानपुर में हो गई थी। बुरहानपुर आपका एमपी में पड़ता है और इसी एमपी के बुरहानपुर में इसको दफनाया गया। और इसी के स्मृति में 1631 ईस्वी में शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण कार्य प्रारंभ कराया। और जब निर्माण कार्य प्रारंभ कराया तो इसका जो वास्तुकार था, वो वास्तुकार जो थे उस्ताद अहमद लाहौरी हुआ करते थे। और इसी उस्ताद अहमद लाहौरी के दिशा निर्देशन में आपका 22 वर्षों के पश्चात ताजमहल का निर्माण कार्य बन करके पूर्ण हुआ। और जब सोलह ईस्वी में ताजमहल बन करके तैयार हुआ, तब जा कर के बुरहानपुर मुमताज़ के कब्र जो बुरहानपुर में स्थित थी उसके कब्र को इसने खुदवाया और खुदवाने के बाद से जो भी हड्डी वगैरह बची थी उसको ले आकर के इसने ताजमहल में दफनाया था। तो ताजमहल का निर्माण जो है शाहजहाँ ने आगरा में करवाया और वो अपनी पत्नी के स्मृति में कराया था। उसके बाद शाहजहाँ जो था ये आगरा से राजधानी अपनी ले जा कर के शाहजहाँ ने एक शाहजहानाबाद की स्थापना दिल्ली में किया और आगरा से अपनी राजधानी कहाँ स्थापित कर दिया, शाहजहानाबाद स्थापित कर दिया। और उसके साथ साथ दिल्ली के लाल किले की भी स्थापना किया था, जो कि मुगलों द्वारा निर्मित अंतिम किला के रूप में जाना जाता है। मतलब लाल किले के बाद से किसी भी किले का निर्माण कोई भी मुगल शासक नहीं करा पाया। उसके बाद अब इसमें मध्यकालीन इतिहास में एक नाम पढ़े होंगे अबुल फजल, अबुल फजल। और ये अबुल फजल जो था ये आपका, इसका जन्म जो है वो आगरा में ही हुआ था। इसका जन्म कहाँ हुआ था? आगरा में जन्म। और इस ये जो अबुल फजल था, इसी अबुल फजल के द्वारा एक प्रसिद्ध पुस्तक लिखी गई थी जिसका नाम था आईने अकबरी तथा अकबर नामा। तो इसी अबुल फजल का जन्म आगरा में हुआ था और इसके द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी है? तो इसके द्वारा लिखी गई पुस्तक आईने अकबरी है। तो इस तरीके से आपका जो ये मुग़ल काल है, इस मुग़ल काल में जौनपुर की महत्ता उत्तर प्रदेश में विशेष तौर पे है। जौनपुर के साथ साथ आगरा की महत्ता है। उसके साथ साथ आगरा के बाद से आपका जौनपुर हो गया, आगरा हो गया और उसके बाद तीसरा हमने नाम लिया था अवध। तो इस अवध के बारे में हम लोग अगले टॉपिक में लेकर के आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.